हेलो गाइज, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। सो गाइज, हम m.ed entrance exam की तैयारी काफ़ी ज़ोरों शोरों से कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं थॉर्नडाइक की ट्रायल एंड एरर थ्योरी। ठीक है, थॉर्नडाइक का परीक्षण और त्रुटि का सिद्धांत, या फिर इसे थॉर्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसको बहुत अच्छे से आज समझेंगे, क्योंकि ये टॉपिक आपके सिलेबस में बहुत ही मेजरली मेंशन किया हुआ है। ठीक है, इसीलिए हम इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक, इसके पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए। m.ed entrance exam की प्रिपरेशन के लिए आपको इससे बेहतरीन ग्रुप कहीं नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको सारी पीडीएफ्स मिलती हैं। साथ में आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें m.ed entrance exam से प्रिपरेशन चल रही है। साथ में अगर आपकी कोई पर्सनल क्वेरी है तो भी आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी थ्योरी को। थॉर्नडाइक का परीक्षण और त्रुटि सिद्धांत, यानी थॉर्नडाइक का जो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है उसको आज हम पढ़ने वाले हैं। इसे और किस किस नाम से जाना जाता है तो पहले हम उसे देख लेते हैं। इसे एस आर थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। एस का मतलब होता है स्टिमुलस और आर का मतलब होता है रिस्पॉन्स। ठीक है, एस आर थ्योरी भी इसे कहा जाता है, यानी प्रेरक अनुक्रिया सिद्धांत भी इसे कहा जाता है। ठीक है, एस फॉर स्टिमुलस जिसे उत्प्रेरक कहते हैं और आर फॉर रिस्पॉन्स जिसे अनुक्रिया कहते हैं, तो इसे उत्प्रेरक अनुक्रिया सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा थॉर्नडाइक को लेकर के आपको एक बात और याद रखनी है कि इनको एजुकेशनल साइकोलॉजी का फादर कहा जाता है। क्या? एजुकेशनल साइकोलॉजी का फादर कहा जाता है, यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान के पिता या जनक इन्हें कहा जाता है। किसे? थॉर्नडाइक को। इसलिए ये थ्योरी काफ़ी अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके पहले वीडियो में हम पियाजे की बात कर रहे थे, वहाँ पर मैंने आपको एक बात बताई थी कि चाइल्ड साइकोलॉजी का फादर किसे कहा जाता है, तो आप वो सभी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि चाइल्ड साइकोलॉजी का फादर किसे कहा जाता है। ठीक है, यानी कि बाल मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है और शिक्षा मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है, दोनों चीज़ें आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। पहला पॉइंट है हमारा, थॉर्नडाइक एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे। कहाँ के थे ये? अमेरिका के थे। कौन? थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक एक अमेरिकी वैज्ञानिक थे। अगला पॉइंट हमारा, प्रसिद्ध वैज्ञानिक एल थॉर्नडाइक ने मुर्गियों, चूहों और बिल्लियों पर अपने प्रयोगों के निष्कर्षों के आधार पर परीक्षण और त्रुटि सीखने के सिद्धांतों का प्रस्ताव रखा। यानी जो एल थॉर्नडाइक थे उन्होंने अपने प्रयोग किस पर किए? मुर्गियों पर किए, चूहों पर किए और बिल्लियों पर किए, और अपने प्रयोगों के आधार पर इन्होंने सीखने के सिद्धांत दिए। ठीक है, सीखने के सिद्धांत दिए। तो आज हम इनके सीखने के सिद्धांतों को भी पढ़ेंगे, साथ ही साथ थॉर्नडाइक ने क्या-क्या काम किया उसके बारे में भी देखेंगे। तो अगला पॉइंट है हमारा, थॉर्नडाइक ने प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत दिया। वो सोचते थे कि अगर किसी उत्तेजना यानी स्टिमुलस बढ़ा दे तो वह अपने प्रति अनुक्रिया यानी कि रिस्पॉन्स करेगा, और, और जब बार-बार अनुक्रिया को दोहराएगा तो वह कुछ ना कुछ सीखेगा। जैसे अब हम यहाँ पर बात करते हैं थ्योरी ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स की। ये क्या सोचते थे? ये कहते थे कि एक स्टिमुलस होता है, यानी कि एक होता है उत्प्रेरक और दूसरा होता है रिस्पॉन्स यानी कि अनुक्रिया। जब हम क्या करते हैं, किसी चीज़ को स्टिमुलस देते हैं, यानी कि जब हम क्या करेंगे, किसी चीज़ को उत्प्रेरित करेंगे किसी काम को करने के लिए, ठीक है, तो वो क्या करेगी, उसके लिए कुछ काम करेगी, यानी कि अनुक्रिया करेगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर इन्होंने जब अपना जो कैट वाला एक्सपेरिमेंट किया था, उसमें इन्होंने क्या किया, एक पिंजड़े के अंदर बिल्ली को बैठा दिया। बिल्ली कैसी थी, बहुत ज़्यादा भूखी थी, ठीक है, और बाहर इन्होंने क्या कर दिया, मछली को रख दिया, जिससे कि वो क्या करेगी, एक स्टिमुलस का काम करेगी, ठीक। अब बिल्ली भूखी है, उसको मछली खानी है, तो मछली जो है वो क्या है, एक उत्प्रेरक का कार्य कर रही है, किसके लिए, बिल्ली के लिए। अब बिल्ली उसको पकड़ने के लिए, यानी कि मछली को पाने के लिए क्या करती है, बार बार पिंजड़े में झटपटाती है, इधर जाती है उधर जाती है, और एक बार अचानक से क्या होता है कि उसकी उंगली, उस उसका जो पैर है, पंजा, वो उसी बटन पर दब जाता है जिससे कि पिंजड़ा खुलता था। तो जैसे ही पिंजड़ा खुला तो वो बाहर आकर के उसने तुरंत मछली खा ली, ठीक। फिर उन्होंने अगले दिन फिर से ये एक्सपेरिमेंट किया, फिर से उसी बिल्ली को अंदर रखा और बाहर एक मछली रखी, और धीरे-धीरे हमने देखा कि जो वो मछली थी वो धीरे-धीरे करके क्या करने लगी, जल्दी से पिंजड़ा खोलने लगी। शुरुआत में उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगा, फिर धीरे-धीरे उसका टाइम कम होता चला गया, यानी कि उसको ये चीज़ दिमाग में आ गई कि यहाँ पर ये बटन है, अगर हम इसको करेंगे तो ये तुरंत ही पिंजड़ा खुल जाएगा। यानी उसने क्या किया कि बार-बार अनुक्रिया को दोहराया, जिससे कुछ ना कुछ उसने सीखा, ठीक। तो ये चीज़ें कहाँ से निकल करके आई हैं, थॉर्नडाइक की थ्योरी से निकल करके आई हैं। तो आज हम उसे बहुत अच्छे तरीके से समझने वाले हैं, ठीक है। बात करते हैं प्रयोग की। जो इनका एक्सपेरिमेंट था वो क्या था, थॉर्नडाइक ने एक पिंजरे में भूखी बिल्ली को बंद कर दिया और बाहर एक मरी मछली रख दी। पिंजरे में एक लीवर लगा हुआ था जिस पर पैर पड़ने पर गेट खुल जाता है। बिल्ली भूख के मारे झटपटाती है, इधर उधर घूमती है और अचानक उसका पैर एक लीवर पर पड़ जाता है और गेट खुल जाता है और बिल्ली अपने लक्ष्य तक पहुँच जाती है, ठीक। यही हमने बात करी अभी, अभी हमने इस पूरे एक्सपेरिमेंट को आपको समझाया था, ठीक है। तो ये वही एक्सपेरिमेंट है कि वो बार-बार चीज़ों को सीख रही है, बार-बार गलतियाँ करती है और धीरे जैसे जैसे गलतियों में सुधार करती जाती है वो एक नई चीज़ को सीखते हुए आगे बढ़ती है, ठीक है। तो ये सिद्धांत हमें बताता है कि हम प्रयास करेंगे तो त्रुटियाँ होंगी, लेकिन अंत में हम अपने लक्ष्य तक पहुँच जाएंगे, ठीक है। यही बात हमारी लाइफ में भी मैटर करती है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए प्रयास कर रहे हैं तो गलतियाँ आपसे होंगी, लेकिन आपको रुकना नहीं है, गलतियों से आपको सीखते हुए आगे बढ़ना है और आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तो वही बात कहाँ से निकल करके आई थी, इनके एक्सपेरिमेंट से निकल करके आई थी। और इसी एक्सपेरिमेंट के बाद इन्होंने क्या दिया था, सीखने के नियम दिए थे, थॉर्नडाइक के सीखने के नियम। क्वेश्चन ये आता है कि थॉर्नडाइक ने कितने टाइप के नियम दिए थे, तो दो तरीके के नियम दिए थे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। थॉर्नडाइक ने कितने सीखने के नियम दिए थे, तो दो तरीके के नियम थे, प्राइमरी लॉज और दूसरे थे सेकेंडरी लॉज, ठीक है, प्राथमिक नियम और दूसरे थे गौण नियम, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि थॉर्नडाइक ने दो तरीके के नियम दिए थे, किसके लिए, लर्निंग के लिए।
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अधिगम के नियम किसने दिए? थॉर्नडाइक ने दिए। सीखने के नियम किसने दिए? थॉर्नडाइक ने दिए। ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो दो तरीके के लॉज इन्होंने दिए थे। पहला था सीखने के प्राथमिक नियम और दूसरा था सीखने के माध्यमिक या फिर गौण नियम। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि प्राइमरी लॉज ऑफ लर्निंग और सेकेंडरी लॉज ऑफ लर्निंग दोनों ही किसने दिए थे? थॉर्नडाइक ने दिए थे। ठीक, अब हम बात करते हैं प्राइमरी लॉज पर। सीखने के जो प्राथमिक नियम हैं वो तीन हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। तो पहला क्या है? लॉ ऑफ रेडीनेस, दूसरा है लॉ ऑफ एक्सरसाइज, तीसरा है लॉ ऑफ इफेक्ट, यानी कि तैयारी का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। ठीक है, अब इसमें हम बात करेंगे कि तैयारी के नियम के अंतर्गत क्या आता है, लॉ ऑफ एक्सरसाइज के अंतर्गत क्या आता है और प्रभाव का नियम क्या है। ठीक है, तैयारी का नियम क्या बताता है? यह नियम बताता है कि किसी काम को करने के लिए हम जितने तत्पर रहेंगे उसे उतना जल्दी ही सीखेंगे। जैसे आप, आपसे आपकी मम्मी ने कहा कि जाओ मंदिर को साफ़ कर दो, ठीक है, आपका मन ही नहीं है बिल्कुल करने का, तो आप उसके लिए तत्पर ही नहीं हैं काम को करने के लिए, तो काम कैसे होगा? यानी कोई भी चीज़ तभी हो सकती है जब आप उसके लिए मेंटली फिजिकली तैयार होंगे। ठीक है, यानी लॉ ऑफ रेडीनेस, तैयारी का नियम कहता है कि आप किसी चीज़ को तभी सीख सकते हैं जब आप उसको सीखने के लिए तैयार होंगे। ठीक है, अगर आप सीखने के लिए तैयार नहीं हैं तो आप उसे सीख नहीं सकते। जैसे कि मैं आपको कोई चीज़ समझा रहा हूँ और आपने पहले ही पूर्व धारणा बना ली है कि ये आदमी गलत पढ़ाता है, ठीक, तो आपके दिमाग में वो चीज़ नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि वो जो पूर्व धारणा आपके दिमाग में है उसकी वजह से चीज़ें अंदर दिमाग में नहीं जाती हैं। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि किसी भी नई चीज़ को सीखने के लिए या किसी भी चीज़ को सीखने के लिए आपको तैयार रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप तैयार नहीं हैं किसी चीज़ को सीखने के लिए तो आप उस चीज़ को कभी नहीं सीख सकते। ठीक, अगला पॉइंट है हमारा अभ्यास का नियम। यह नियम बताता है किसी काम को हम जितना अभ्यास करेंगे उसे उतना ज़्यादा ही सीखेंगे। अभ्यास का नियम क्या बताता है कि कोई भी काम हो, चाहे पढ़ना हो चाहे लिखना हो, ठीक है, जितना ही ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे किसी काम को करने की उतना ही ज़्यादा हम उसमें निपुण होते चले जाएंगे। जैसे आप में से बहुत सारे लोगों की राइटिंग बहुत अच्छी होगी, तो क्यों? क्योंकि उन्होंने बहुत प्रैक्टिस की है। लेकिन कुछ लोगों की राइटिंग बहुत ख़राब होगी क्योंकि उन्होंने उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस की नहीं। एक समय के बाद आके क्या हो जाता है, वही राइटिंग हमारी जीवन भर चलती है। ठीक है, उसी तरीके से क्या होता है कि हम मैथ्स लगाते हैं, कुछ लोगों की मैथ्स बहुत अच्छी होती है, कुछ लोगों की मैथ्स अच्छी नहीं होती। क्यों? क्योंकि कुछ लोग उसके लिए प्रैक्टिस करते हैं, कुछ लोग उसके लिए प्रैक्टिस नहीं करते। तो एक्सरसाइज का जो नियम होता है यानी अभ्यास का नियम है, किसी भी चीज़ के लिए आप टाइपिंग सीख रहे हैं, आप 10 दिन टाइपिंग सीखें उसके बाद जाना बंद कर दें तो आपको टाइपिंग नहीं आएगी, लेकिन आप सालों साल तक टाइपिंग सीखते रहेंगे तो क्या होगा, आप उसमें निपुण हो जाएंगे। तो अभ्यास का नियम बताता है कि किस कोई भी चीज़ आपको बहुत अच्छे तरीके से आ सकती है अगर आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। जैसे मान लीजिए मैंने ये वीडियो की पीडीएफ आपको दे दी, अब आपको इसे पढ़ना है, ठीक है, अब आप इसे पढ़ ही नहीं रहे, आपने एक बार पढ़ लिया और रख दिया, तो आपको ये चीज़ आएगी नहीं आएगी। अगर आप इसी चीज़ को 3 से 4 बार 5 बार पढ़ेंगे तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में आसानी से याद हो जाएंगी। ठीक, तो अब क्या होगा कि एक्सरसाइज यानी अभ्यास का नियम भी लागू होता है। अभ्यास के नियम से भी हमें फ़ायदे होते हैं, यानी जितना ज़्यादा हम अभ्यास करेंगे उतना ही ज़्यादा हमें फ़ायदा होगा। ठीक, अगला इम्पॉर्टेंट जो नियम है वो है प्रभाव का नियम। यह नियम बताता है कि यदि सीखना संतोषजनक हो तो सीखना तीव्र हो जाता है, यदि सीखना नकारात्मक होता है तो सीखने में धीमी गति आ जाती है। जैसे मान लो आप पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई करने के बाद आपको गवर्नमेंट सीट मिल जाए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, बहुत अच्छे से आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर आप बहुत अच्छे से तैयारी करें और आपको क्या हो, नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ जाए, यानी कि आपका सिलेक्शन ना हो, तो आपके अंदर क्या हो जाता है, यार छोड़ो बेकार है, इतना सब पढ़ो कोई मतलब नहीं बनता है, ऐसा दिमाग में आता है। तो इफेक्ट क्या होता है, लॉ ऑफ रेडीनेस ये कहता है कि सबसे पहले आपको तैयार होना पड़ेगा ज्ञान को सीखने के लिए। ठीक है, जब आप सीखना स्टार्ट करेंगे उसके बाद आपको बार बार उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जिससे क्या हो कि वो जो चीज़ें आप सीख रहे हैं वो आपके दिमाग में एकदम कंठस्थ हो जाएं। और तीसरा नियम कहता है प्रभाव का नियम कि अगर वो चीज़ें आपको सकारात्मक परिणाम देंगी तो आप उनको दोबारा करना चाहेंगे, अगर आप अगर वो चीज़ें आपको नकारात्मक परिणाम देंगी तो आप उनको दोबारा नहीं करना चाहेंगी। तो सीखने के ये तीन जो नियम हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, law of readiness, law of exercise and law of effect. ठीक है, तो इसे आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, इस पे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक, अब आगे बात करते हैं सीखने के जो सेकेंडरी नियम हैं यानी कि गौण नियम हैं उन पर। ठीक है, गौण नियम काफ़ी सारे हैं लेकिन मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट वाले लिखे हुए हैं। ठीक, पहला है एकाधिक प्रतिक्रिया का नियम, लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स। इसमें क्या होता है, इस नियम के अनुसार हम नया कार्य सीखते समय अनेक प्रतिक्रियाएं एवं प्रयास करते हैं। उदाहरण के लिए बिल्ली का व्यवहार जब तक वह पिंजरे से निकलने के लिए लीवर को दबाती है। एग्जाम्पल के लिए आप कोई नई चीज़ सीखने गए, इसके पहले वो आपने कोई सीखी नहीं थी, ना ही आपको कोई सिखाने वाला है। ठीक है, अब आप ही अकेले हैं, आप ही को सीखना है, खुद से सीखना है। तो आप क्या करेंगे, पहले एक बार चलाएंगे, फिर दोबारा उस काम को करेंगे, फिर तीसरी बार करेंगे। हो सकता है बीच में गलतियां होंगी, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते चले जाएंगे तो क्या होगा कि जितनी ज़्यादा बार आप प्रैक्टिस करेंगे या जितनी ज़्यादा बार आप उस काम को करेंगे, हर बार वो क्या होता जाएगा, इम्प्रूव होता चला जाएगा। ठीक है, यानी कि जो भी काम आप पहली बार कर रहे थे, ठीक है, उस उसको करने में आप भले ही गलतियां कर रहे थे, जब आप उसको दोबारा करेंगे तो कुछ गलतियां कम हो जाएंगी, फिर जब तीसरी बार करेंगे तो कुछ और कम गलतियां होंगी, लास्ट तक आते आते सारी गलतियां खत्म हो जाएंगी और उस चीज़ को आप सीख जाएंगे। यही कहता है लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स, यानी कि जितनी ज़्यादा बार आप रिस्पॉन्स करेंगे, प्रतिक्रिया करेंगे, उतनी ज़्यादा बार आप परफेक्शन की तरफ बढ़ते हुए चले जाएंगे। ठीक, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है आंशिक क्रिया का नियम, लॉ ऑफ पार्शियल एक्शन। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है शिक्षार्थी गैर आवश्यक विशेषताओं की उपेक्षा करते हुए महत्वपूर्ण या आवश्यक स्थिति में चुनिंदा प्रतिक्रिया करेगा। एग्जाम्पल से हम समझते हैं, जैसे मान लो ये एक पिंजरा था, ठीक, पिंजड़े में यहाँ पर लीवर लगा हुआ था और बिल्ली यहाँ पर थी। पहले दिन क्या हुआ, बिल्ली पूरे में कूदती रही, ठीक है, उसको समझ में नहीं आया।
एक हफ्ते बाद क्या हुआ कि उसको ये चीज़ समझ में आई कि जब हम इस डायरेक्शन में कूदते हैं आकर के तो ये पिंजरा खुल जाता है। तो उसको क्या हुआ, ये चीज़ दिमाग में आई ना कि यहाँ पर कूदने से खुलता है, तो अब वो क्या करेगी, पूरे में ना कूद करके सिर्फ इतने में कूदना स्टार्ट करेगी। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि ये पार्शियल एक्शन हो गया, यानी अब वो पूरा एक्शन दोबारा नहीं कर रही है, जिस एक्शन से उसको ज़्यादा बेनिफिट है वो कर रही है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, पार्शियल एक्शन हो जाता है, यानी कि जो भी गैर ज़रूरी काम है हम उसको छोड़ देते हैं और जो ज़रूरी है उसी चीज़ों पर आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो ये हो जाता है लॉ ऑफ पार्शियल एक्शन या फिर आंशिक क्रिया का नियम। अगला आ जाता है आत्मीकरण का नियम यानी कि लॉ ऑफ एसिमिलेशन। इसका अर्थ है पुराने अनुभवों को नई स्थिति में उपयोग करना। जब शिक्षार्थी पाठ में दैनिक अनुभवों के साथ समानता पाता है तो वह बेहतर सीखता है। इस नियम के अनुसार हम नवीन ज्ञान को अपने पुराने ज्ञान के साथ जोड़कर इसे स्थायी बना लेते हैं। इससे अधिगम अधिक सुगम और सरल हो जाता है। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें कि कोई चीज़ आपने पहले से सीख रखी है, जैसे आप फर्स्ट क्लास में थे तो आपने ए बी सी डी सीखी, ठीक है, जब आप सेकंड क्लास में पहुंचे तो आपको लेटर जोड़ करके कुछ लिखना सिखाया गया, जैसे राम लिखना सिखाया गया आपको, ठीक है, लेटर्स को जोड़ करके लिखना सिखाया गया। तो आप क्या हुआ कि आपके, आपके पहले से ही आपके पास ज्ञान था किसका, लेटर्स का, ठीक है, उन्हीं लेटर्स से जोड़ करके कोई शब्द बनाया गया। तो आपको दिमाग ने काम किया ना कि यार ये चीज़ तो हम पहले पढ़ चुके हैं, इन्हीं को जोड़ करके बनाया जा रहा है, यानी एसिमिलेट कर लिया आपने, ठीक है, ऐसे ही मिला लिया। एसिमिलेशन हमने पहली वाली वीडियो में देखा था ना, ऐसे ही मिला लिया, यानी कि उन्हीं चीज़ों को साथ में जोड़ करके आगे बढ़ा दिया, यानी जो चीज़ हमें पहले से पता थी और जो नई चीज़ हम सीखने वाले थे दोनों को हमने जोड़ा और सीख लिया। इससे क्या होता है कि जो लर्निंग होती है वो बहुत ही आसान हो जाती है। ठीक, जैसे अगर हम बिल्ली के केस में देखें तो बिल्ली ने क्या किया, एसिमिलेट किया चीज़ों को। कैसे, वो पहले दिन पूरे, पूरे पिंजड़े में कूदती रही, दूसरे दिन वो सिर्फ थोड़ी जगह पे कूदी, है ना। तो इससे क्या हुआ कि उसने अपनी पुराने वाले दिन से नए वाले दिन में इन चीज़ों को सीखा कि पूरे पिंजड़े में कूदने से कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ पे कूदोगे तो फ़ायदा होगा। तो उसने क्या कर लिया, एसिमिलेट कर लिया अपने ज्ञान को। ठीक, अगला पॉइंट है लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग। इसमें क्या होता है, साहचर्य स्थानांतरण का नियम। इस नियम के अनुसार हम शिक्षार्थी से जिसके लिए वह सक्षम है, किसी भी स्थिति में संबंधित, जिसके प्रति वह संवेदनशील है, कोई भी प्रतिक्रिया प्राप्त कर सकता है। ठीक है, लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग ये कहता है कि जो भी चीज़ हम सीख रहे हैं, जैसे मान लो हमें पिंजड़े में बंद किया गया, हमने उसमें एक्शन किया, कल को हमें किसी दूसरी जगह पर बंद किया जाएगा तो भी हम वही काम करेंगे जो हम पिंजड़े में कर रहे थे, है ना। यानी क्या हुआ कि जो चीज़ हमने एक जगह पर सीखी उसी चीज़ को हम दूसरी जगह पर अप्लाई कर रहे हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, एसोसिएटिव शिफ्टिंग कहते हैं। ठीक है, जो चीज़ हमने सीखी उसको हम दूसरी जगह पर अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, एसोसिएटिव शिफ्टिंग यानी कि साहचर्य स्थानांतरण का नियम होगा। जो भी चीज़ हमने पहले करी थी और जो भी चीज़ अब हम कर रहे हैं, दोनों में जब हमें समानता दिखेगी तो हम उस काम को बहुत ही जल्दी से कर लेंगे, है ना। तो ये हो गया हमारा साहचर्य स्थानांतरण का नियम यानी कि लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग। ठीक, अगला नियम है हमारा नवीनता का नियम, यानी कि लॉ ऑफ रिसेंसी। इसका अर्थ है कि हम उन चीज़ों को बेहतर तरीके से याद करते हैं जो हाल की हैं, इसीलिए आपको अपनी परीक्षा के ठीक पहले से पूरे पाठ्यक्रम को संशोधित करना चाहिए। यानी कि जैसे क्या होता है, नवीनता, जो चीज़ हम हाल ही में सीखते हैं, जैसे आपने जो छोटा बड़ा कब सीखा था बचपन में, आपको याद है? सोच के बताइएगा कमेंट करके कि क्या आपको छोटा बड़ा पूरा याद है। अगर याद हो तो कमेंट करके बताइएगा, ठीक। लेकिन जो चीज़ें आपने पिछले साल पढ़ी थी, जैसे आप बीएड में थे तो बीएड में आपने पियाजे की थ्योरी, है ना, थॉर्नडाइक की थ्योरी, कोहलबर्ग की थ्योरी, ये सारी थ्योरीज पढ़ी थी, तो इनका कुछ ना कुछ आपको याद होगा। लेकिन जो आपने हाई स्कूल में पढ़ा था तो क्या आपको वो याद है? नहीं याद होगा। तो ये क्या होता है कि जो चीज़ हम अभी हाल ही के दिनों में पढ़ते हैं वो चीज़ें हमें याद रहती हैं, यानी जो चीज़ हमने पहले अभी करी है कुछ दिनों पहले वो हमें याद रहता है, ठीक है। तो लॉ ऑफ रिसेंसी या नवीनता का नियम ये कहता है कि जो पुरानी चीज़ें हैं हमें वो याद रहती हैं, इसीलिए एग्ज़ाम से पहले हमें क्या करना चाहिए, पूरे पाठ्यक्रम को एक बार अच्छे से पढ़ना चाहिए, ताकि क्या रहे कि सारी चीज़ें हमारे दिमाग में बनी रहें, है ना। तो आप सभी को भी यही करना है, एग्ज़ाम आ रहा है तो एग्ज़ाम से पहले आपको सब कुछ तैयार करना है, ठीक। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, पूरी थॉर्नडाइक की थ्योरी आपको समझ में आ गई होगी। थॉर्नडाइक की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है उनके लर्निंग के लॉज, ठीक है। सीखने के जो नियम दिए, अधिगम के जो नियम दिए उन्होंने, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो वो आपको याद रखने हैं। उसमें भी प्राइमरी लॉज यानी कि प्राथमिक नियम जो हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो तो याद ही रखने हैं, ठीक। बाकियों को भी आप अच्छे से पढ़ेंगे ताकि कोई भी चीज़ पेपर में आए तो आपसे गलत ना हो, ठीक। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।